पुनीत को चिकन खाने का बड़ा शौक है लेकिन उसकी पत्नी मंजू शाकाहारी है शादी से पहले मंजू ने पुनीत को बता दिया था देखिए मैं शुद्ध शाकाहरी हूँ, मैं मांस मचली नहीं खाती अरे कोई बात नहीं, मेरे लिए तो बना सकती हो न मैंने कभी बनाई नहीं है लेकिन मैं कोशिश करूँगी लेकिन सुहाग रात के अगले दिन पुनीत की मा का देहान थो गया था मा की वज़े से इस नल्ले पुनीत को पाल रहा था अब इसे घर से निकालने का वक्त आ गया है पुनीत और उसका बड़ा भाई रोहित एक साथ एक छोटा सा होटल चलाते थे पुनीत को हिसाब किताब अच्चे से आता नहीं था रोहित उससे हर एक छोटा बड़ा काम करवाता था और खुद बस बैठ कर हिसाब किताब करता था वो अपने भाई को हिस्तेदारी से निकालना चाता था लेकिन उनकी मा की वज़े से ये हो नहीं पा रहा था लेकिन अब मा नहीं रही पुनीत चल अपना सामान ले और निकल जा इस घर से निकल जाऊं लेकिन कहा जाऊंगा भीया मंजु ने रोते हुए अपनी जेठानी का पैर पकड़ लिया दया कीजे दीदी मेरी अभी अभी शादी हुई है मैं कहा जाऊंगी इस बैल बुद्धी से शादी है क्योंगी इसके दिमाग में गोबर है गोबर कुछ काम धंदा आता नहीं है इसे फाल तुमें हर महीने पैसा मिलता है इसे लेकिन और नहीं निकल जो यहां से रोहित और शीतल ने मिलकर पुनीतो और मंजु को घर से निकाल दिया शीतल ने बस अपने ले कुछ साड़ी ले ली और खाना बनाने के लिए उसे बस एक हांडी और एक चमच मिला दीदी एक हांडी और एक चमच से मैं खाना कैसे बनाऊंगी सात्मी और कुछ तो दे दो अरे जा जा ऐसा क्या बनाएगी तू इतने सारे बरतन लगेंगे खाना तो तुझे सुखे चावली है, इसमें ही हो जाएगा एक हांडी में क्या क्या बन सकता है ये शायद शीतल को पता होता तब शायद वो हांडी भी ना देती जो भी मिला उसे समेट कर पुनीतो और मंजू नए घर की तलाश में निकल गए मंजू, माफ कर दो मुझे मेरी वज़ा से शादी के बाद ही तुझे ये सब सहना पढ़ रहा है इसमें आपकी क्या गलती है जी आपको कैसे पता होता कि आपका बड़ा भाई और भावी ये सब करने वाले है असलने बचपन से ही मैं बाल बुद्धी हूँ मैं पढ़ाई रिखाई मैं अच्छा नहीं था भाईया हमेशा मुझे डाटते थे सिर्फ मा मुझे से प्यार करती थी मा की वज़य से ही सब कुछ सही चल ला था कोई बात नहीं जी अब मैं आ गई हूना अब सब कुछ ठीक हो जाएगा कैसे ठीक होगा मंजू ना मेरे पास पैसे है और ना ही घर हम कहां रहेंगे क्यों फुटपाद पर किते सारे लोग रहते हैं हम भी रहेंगे और पैसा कहां से आएगा अभी हम भीक मागेंगे बाद में देखा जाएगा मंजु ने फुटपात पर लकड़ी और अपनी साड़ियों से एक तंबु जैसा बना लिया और उसी के अंदर दोनों रहने लगे अगले दिन सुबह पती-पत्नी भीख मागने लगे भगवान के नाम पे कुछ दे दो, भगवान तुम्हारा भला करेगा हम बहुत गरीब है साहब, पैसे दे दो साहब, लेकिन दोनों जवान पती-पत्नी को देख कर लोग बोलने लगे यह देखो, देखो इने, इनको बस मुफ्त का घना चीए, आथ पैर सब कुछ ठीक-ठाक चलना है अरे भई, कोई काम क्यों नहीं करता तो है बोलने के लिए तो बहुत कुछ बोला जा सकता है, लेकिन असली वक्त पर सभी कट लेते हैं वो आदमी भी वहाँ से चला गया लेकिन मंजू और पुनीत को अपना पेट भरना था पासी में बंटी नाम का 15 साल का लड़का भीक मांगता था उससे मंजू और पुनीत की दोस्ती हो गई बंटी कभी पाओ तो कभी रोटी लाकर मंजू और पुनीत को खिलाने लगा भाई, ऐसे ही कोई भीक नहीं देता उसके लिए एक्टिंग करनी पड़ती है, एक्टिंग अच्छा, वो कैसे? पुनीत को ये आइडिया अच्छा लगा अगले दिन पुनीत बंटी के साथ अंधा बन कर भीक मांगने गया और आज उसे पूरे 400 रुपे भीक में मिले मंजू खोश हो गई अरे बंटी, तुझ में तो बहुत अकल है तेरी वज़े से आज हमें इतना पैसा मिला बोल तुझे क्या खाना है? मैने बहुत दिनोंसे चिकन नहीं खाया अहाँ, मैने भी बहुत दिनोंसे चिकन नहीं खाया मैं चिकन लाता हूँ लेकिन कढ़ाई नहीं है अच्छे ठीक है ले आईए मैं कुछ जुगाड करती हूँ पुनित एक किलो चिकन ले आया और मंजू लकडियों के चूले पर हांडी चढ़ा देती है और उसने उसमें चिकन डाल दिया पता नहीं कोशिश करती हूँ और कुछ है भी तो नहीं मंजू ने उसी के अंदर अद्रक, लहसु, नमक और सरसो का तेल, हल्दी और मिर्श डाल कर अच्छे से मिला दिया और धीमे आज पर पकाने लगी घंटो भर चिकन पकने के बाद मंजू ने हांडी का धकन खोला और उसमें से इतनी अच्छी स्मेल आई कि मंजू के मुह में भी पानी आ गया अरे वा, मैंने जिन्दगी में पहली बार चिकन बनाया है, स्मेल तो बढ़िया लग रही है आज खा के भी देख लो मंजू, वैसे भी और कुछ नहीं है मंजू ने जल्दी जल्दी चावल पकाया और तीनों ने मिलकर हांडी में बना हुआ चिकन खाया अरे वा, टेस्ट भी तो बढ़िया है मंजू चाची, आपने क्या चिकन बनाया, ऐसा चिकन मैंने कभी नहीं खाया मैं भी, हांडी में इतना अच्छा चिकन बनता है, ये मुझे पता नहीं था एक केलो चिकन तीनों मिलकर खत्म कर देते है मन्जु चाची, आपने इतना अच्छा हांडी चिकन बनाया है, आप यही हांडी चिकन बेचती क्यों नहीं हो? अरे हाँ, ये तो तुमने सही कहा लोग एक ही तरह का चिकन खाते खाते बोर हो गएं, लोगों को ये हांडी चिकन भहुत पसंद आएगा लेकिन उसके लिए भी तो पैसों की जरुवत है बड़ी हांडी चाहिए चूले के लिए लकड़ी चाहिए बरतन चाहिए कम से कम 10,000 रुपे की जरुवत है कहां से आएगा पैसा मैं दूंगा न, भीक मांग मांग कर बिजनस करने के लिए कुछ पैसे इखटे की हैं मैंने इसी व्यापार मैं लगा देता हूँ पैसा आप मुझे पार्टनर बना ले न अगले ही दिन से मंजु ने हांडी चिकन बनाना शुरू कर दिया हांडी चिकन की स्मेल से ही लोग आने लगे मंजु फुटपात पर बैठ कर हांडी चिकन बनाने लगी बंटी और पुनीत लोगों को खिलाने लगे इसी तरह वो दुकान फुटपात हांडी चिकन के नाम से फेमस हो गई जिस आदमी ने पुनीत और मंजु को कुछ काम करने की सला दी थी वो एक दिन खाने आया और हांडी चिकन खा कर उसने बहुत तारीफ की इसी तरह एक साल की अंदर उन लोगों ने दुकान खड़या कर दी बंटी उन दोनों के साथ ही रहने लगा उधर रोहित के होटल में धंदा बंधोने की कगार पर आ गया क्योंकि पुनीत ही सारा काम संभालता था सभी कस्टमर के साथ अच्छा बरताव करके उन्हें खुश रखता था लेकिन रोहित वो नहीं कर पाया और होटल बंधो गया और एक साल बाद पुनीत ने उस होटल को भी खरीद लिया और इसी तरह हांडी चिकन बेचकर पुनीत मंजू और बंटी अमीर हो गए और खुशी-खुशी जीवन बिताने लगे ये कहानी है निखत और उसके बेटे अली की निखत से उसके शोहर का साथ निकाह के दो साल बाद ही छूट गया उस वक्त अली को पैदा हुए बस कुछी महीने हुए थे यही वज़ा थी कि उस मासूम के जहन में उसके अब्बू से जुड़ी कोई याद नहीं थी उसने तो अपने अब्बू को बस तस्वीरों में ही देखा था अब्बू को खाने में क्या पसंद था? वही जो तुझे पसंद है वो भी तेरी तरह बिर्यानी पसंद करते थे अच्छा फिर तो वो आपसे हर रोज बिर्यानी बनाने को बोलते हूंगे जैसे मैं बोलता हूँ नहीं, वो मुझसे नहीं कहते थे, बलकि वो तो खुद हर रोज बिर्यानी बनाये करते थे, खुद भी खाते थे और सब को खिलाते थे क्या मतलब अब्बू को खाना बनाने का शौक था क्या? हाँ, बहुत ही जादा, उनका यही शौक देखकर तो तेरे दादू ने उन्हें ये ठेला खरीद कर दिया था तेरे अब्बू बड़े ही मन से घर पर बिर्यानी बनाते थे, और फिर इसी ठेले पर रखकर पास वाले नुकर पर बिर्यानी बेचा करते थे वो वक्त ही कुछ और था, वो चाहे जितनी बड़ी देख बना ले, कभी बिर्यानी बचती नहीं थी इतना स्वाद था उनके हाथों में अच्छा, तो इसका मतलब तुमने भी अब्बू से ही सिखाओ का बिर्यानी बनाना, है न? हाँ, मैं उनकी मदद करती थी, पर बनाते हमेशा वही थे, लेकिन अब, अब तो मुझे ही बनानी होगी न? अम्मी, उदास मत हो, आप एक बात बताओ, जब अब्बू बिर्यानी बेचा करते थे, तो आप ऐसा क्यों नहीं करती? ये खेती करके तो हम पेट भर कर खा भी नहीं पाते, अगर आप भी बिर्यानी बना कर बेचोगी तो मुझे हर रोज बिर्यानी खाने को भी मिलेगी बेटा, ये सब इतना असान नहीं है, तेरे अब्बू ने अपनी मेहनत से काम जमा लिया था, उनकी कमाई लागत से कहीं ज़्यादा थी, लेकिन अब उनके जाने के बाद हमारे हालात अच्छे नहीं है बेटा, तो ही बता, पूरे दिन के रोजे के बाद इफतारी तक का इंतजाम तो अच्छे से हो नहीं पाता तो भेशने के लिए बिर्यानी कहां से बनाऊ मैं तो इसका मतलब मुझे बिर्यानी खाने को नहीं मिलेगी, अम्मी अब मन कर रहा है आम ओमन अली अपनी अम्मी से किसी चीज़ को लेकर जिद नहीं करता था उस दिन भी उसने जिद नहीं की लेकिन उसकी नम माखों ने निखत को बता दिया था कि उसका बिर्यानी खाने का कितना मन है अली नमाज पढ़ने मस्जिद चला गया और निखत के हाथ भी दुआ के लिए उठ गए या खुदा, ऐसा इम्तिहान ना ले अपने बच्चे की बिर्यानी खाने की ख्वाहिश भी पूरी ना कर सको इतना मजबूर तो ना बना निखत अपनी मजबूरी पर रो रही थी तभी दर्वाजे पर किसी ने दस तक दी असलाम वालेकुम वालेकुम असलाम, जी आप मैं असलम हूँ, आपके पडोस में जो खान साहब रहते हैं, मैं उनका रिष्टेदार हूँ कुछ काम से आया था, पर यहां तो ताला लगा हुआ है, आपको कुछ पता है क्या? जी खान साहब, वो तो अब यहां नहीं रहते पिछले महीने शेहर चले गए यहां का मकान भी बेचने वाले हैं शायद आपको बताये नहीं उन्होंने? वो दरसल मुझसे खान साहब का फोन नंबर कहीं गुम हो गया, इसलिए बात नहीं हो सकी, लेकिन यह तो गड़बड हो गई, खान साहब से जरूरी काम तो था ही, सोचा था कि इफ़तार और मगरिब की नमाज भी उनकी यहां ही पढ़ लूँगा, पर अब कैसे होगा, कुछ ही देर में इफ़तार का वक्त हो जाएगा, अब यहां आसपास कोई धाबा या होटल वगएरा है क्या? जी नहीं, यहां तो ऐसा इफ़तार का न्योता नहीं दे पा रही हूँ असल में मेरी माली हालत मुझे इसकी इजासत नहीं दे रही, तो अगर आप मेरी कुछ मदद कर दें तो मैं भी आपकी मदद कर सकती हूँ असलम को निखत की बात समझ आ गई थी उसने फॉरन अपनी जेब से कुछ पैसे निकाल कर निखत की तरफ बढ़ा दिये और बोला ये लो बेहन, इतने में हो जाएगा ना? जी भाई जान, बहुत अच्छे से हो जाएगा बहुत बहुत शुक्रिया आपका अरे नहीं नहीं, शुक्रिया तो मुझे आपको कहना चाहिए, मैं ऐसा करता हूँ, यहीं बाहर इंतजार करता हूँ, अगर आपको कुछ मदद चाहिए हो तो बताइएगा नहीं, नहीं, मैं सब कर लूँगी, आप आराम करें, इसी के साथ असलम निखत के घर के बाहर ही, एक पेड़ की छाओं में बैठ जाता है, और निखत फॉरन इफ्तार की तैयारी में लग जाती है ये तो काफी पैसे हैं, इनमें तो इफ्तार के साथ साथ बिर्यानी भी बन जाएगी, या अल्ला, आज मेरा बच्चा बिर्यानी खाएगा, जरूर निखत फॉरन जाकर पास की दुकान से राशन और गोश्ट खरीद कर ले आती है, साथ ही इफ्तारी के लिए कुछ भल भी, फिर उसने बड़े ही मन से बिर्यानी बनाई, ठीक वैसे जैसे अब्बास बनाय करता था कुछे देर में अली घर वापस आ गया अम्मी, आप आप बिर्यानी बना रही हो, क्या सच मैं इतनी बढ़िया कुछबू, अम्मी बताओ ना, ये बिर्यानी के खुछबू ही है ना, हाँ बिर्यानी ही है, तेरा इतना मन था खाने का, तो बना दी मैंने, लेकिन नम्मी ये सामान कहां से आया? निकषत अली को सब कुछ बताती है अली फॉरन जाकर असलम से मिलता है और उसे शुक्रिया कहता है फिर शाम के वक्त सभी एक साथ इफ़तार करते हैं अच्छा बहन अब चलता हूँ निकषत फॉरन रसोई में जाकर असलम और अली के लिए बिर्यानी लेकर आती है असलम जैसे ही बिर्यानी का एक निवाला चकता है उसके चेहरे के हाव भाव ही बदल जाते है बहन बिर्यानी बहुत ही लजीज है अब थोड़ी और मिलेगी क्या? हाँ मी मुझे भी और चाहिए बस अभी लेकर आई निकषत खुशी खुशी असलम और अली दोनों को पेट भर बिर्यानी खिलाती है उसे ऐसा करने में बहुत ही खुशी हो रही थी अह सोचा न था कि इतनी सारी बिर्यानी खा जाऊंगा मैं बहन सच में आपके हाथों में तो गजब का सुआद है मैंने बड़े से बड़े होटल में बिर्यानी खाई है लेकिन ऐसा सुआद आज तक नहीं चखा जी बहुत बहुत शुक्रिया भाईजान असल में बिर्यानी बणानी का ये खास तरीका मैंने अपने शोहर से सीखा है उनका बिर्यानी बनाने का ही काम था उनकी बिर्यानी उनके नाम बिका करती थी तब अब बास बिर्यानी अच्छा अच्छा मैंने खान साब से इस नाम के बारे में बहुत सुनाए वो बहुत तारीफ किया करते थे अपके शौर की और उनके हादों के सुआध की वैसे हैं कहाँ आपके शौर कहीं बाहर गए हैं क्या अब्भू बहुत दूर चले गए हैं अल्ला ताला ने उन्हें अपने पास बुला लिया इतना कहकर अल् weaker अपनी अम्मी से लिपट कर रोने लगा असलम को अब सारी बात समझ आ गई थी फिर कुछ देर सोचने के बाद उसने अपने सूट केस से पूरे पचास अजार रुपे बाहर निकाले ये लो बेहन, ये रख लो जी, ये इतने सारे पैसे नहीं भाई जान, माफ करिये पर मैं इने नहीं ले सकती पहले आपने जो मदद की वही मुझ पर और मेरे बच्चे पर बहुत बड़ा एहसान है आपका अब मैं आपसे और कुछ नहीं ले सकती ये तो आपको मुझे भाई बनाने से पहले सोचना चाहिए था, मैं ये पैसे इसलिए दे रहा हूँ ताकि आप अपने शोहर का रुका हुआ काम फिर से शुरू कर सको वो वही है ना बास भाई का मशुहूर ठेला ये ऐसे अच्छा नहीं लग रहा ये पैसे रखो और इस ठेले को फिर से खुशकाबार कर दो, मैं जल्द ही आऊंगा फिर से बिर्यानी खाने इतना कहकर असलम ने निखत के हाथों में वो पैसे रख दिये, निखत कुछ ना बोल सकी लेकिन उसकी आँखों से बहते आंसों में उसके जजबात साव चलग रहे थे असलम वहां से चला गया लेकिन निखत और अली को एक नई जिन्दगी दे गया निखत ने ठीक वैसा ही किया जैसा की असलम ने उससे कहा था पूरे रमजान रोजा रखने के बाद निखत ने ईद वाले दिन से बिर्यानी बना कर बेचने की शुरुआत की उसके हाथों से बनी बिर्यानी की खुश्पू जल्दी ही सारे गाउं को उसके पास खीच लाई निखत वा बेटी बहुत ही अच्छा किया तुमने अब बास के जाने के बाद तो जैसे बिर्यानी में स्वाद आना ही बंद हो गया लेकिन अब अब फिर से बिर्यानी महकेगी और सबके जुबान पर चड़ेगी लाओ जल्दी से प्लेट लगा कर दो निखत और अली खुब मेहनत से अपना बिर्यानी का ठेला चलाने लगे गाउं के लोग तो पहले दिन से ही आने लगे थे लेकिन धीरे धीरे दूसरे गाउं और पास के शेहरों से भी निखत को बिर्यानी बनाने के ओर्डर मिलने लगे अब निखत और अली को किसी बात की कमी नहीं थी उनके रहन सेहन से लेकर खाना पीना सब बढ़ियां हो गया और अब अली स्कूल जाकर पढ़ने भी लगा निखत का ठेला जल्दी ही नामी होटल में बदल गया असलाम वालेकुम, कैसी हो बेहन? हरी, भाईजान आप, वालेकुम असलाम आईए, बाहर क्यों खड़े हैं, अंदर आईए निखत के होटल को देखकर असलाम को बहुत खुशी हो रही थी साथ ही फक्र भी बेहन, सच में, मान गया आपको इतने कम वक्त में आपने क्या से क्या कर दिखाया वो भी इतनी छोटी सी रकम से नहीं भाईजान, ना वो रकम छोटी थी और ना ही आपकी मदद, आपकी दुआ, आपकी दुआ और अल्ला ताला की नैमत से हुआ है ये सब, मैंने तो बस अपना काम किया है, आईए, विर्यानी तयार है, आप नोश फर्माईए, मैं बस अभी आई वा बहन, बिलकुल वही स्वाद, और बहतरीन, अल्ला आपको ऐसी ही बरकत दे शुक्रिया भाईजान, अब ये लीजे, ये आपकी अमानत, मैंने संभाल कर रखी हुई थी ये, ये क्या बहन, ये पैसे लोटा कर मुझे पराया मत करो नहीं भाईजान, आप कभी पराय हो ही नहीं सकते, मैं ये पैसे आपको लोटा नहीं रही हूँ, बलकि इसलिए दे रही हूँ, ताकि इनकी मदद से आप फिर किसी बेहन की जिंदगी बदल सके और अल्ला की रहमत सब पर योहीं बरसती रहे असलम निखत की तरफ देखकर मुस्कुरा दिया और उन पैसों को लेकर फिर से निकल पड़ा, किसी नई निखत और आली की तलाश में